मैं आप सब कदरदानों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं, इस्तकबाल करता हूं इस faujiyon ki mehfil में। और आज एक बार फिर आप सबकी खिदमत में एक नज़्म नज़र करने जा रहा हूं, ज़रा गौर फरमाइएगा। तो एक बारी एक बैठक लगाई गई और उस बैठक में हर किसी से इश्क पर अपने विचार रखने को कहे गए। बहुत सारे लोग आए और अपने अपने तरीके से उन्होंने इश्क को बताया, इश्क के बारे में कहा। तो वहीं जब एक fauji आया और fauji ने जब इश्क के बारे में बोला तो बैठक में बैठे सारे लोगों के रोंगटे खड़े हो गए जब fauji ने इश्क के बारे में बोला। बहुत ही सुंदर नज्म में इश्क को बयां करा है fauji ने, जरा गौर फरमाइएगा। कैसा इश्क है इस मिट्टी का जो जीना नहीं मरना सिखाती है। जरा गौर फरमाइएगा। कैसा इश्क है इस मिट्टी का जो जीना नहीं मरना सिखाती है। कोई साथ ना हो फिर भी अकेले ही लड़ना सिखाती है। शहीद हो जाए कभी कोई fauji अगर, जरा गौर फरमाइएगा, शहीद हो जाए कभी कोई fauji अगर, उसके परिवार को उस जैसा बनाना सिखाती है। डरना क्या होता है इसका इल्म नहीं उन्हें। जरा गौर फरमाइएगा, डरना क्या होता है इसका इल्म नहीं उन्हें, ये तो हंसते हंसते सुकून से मरना सिखाती है। इस मां की झोली में ये सोना सिखाती है, इस मां की झोली में ये सोना सिखाती है। इतने सुंदर और इतनी गहराई पे इश्क को बयां करा fauji ने कि सभा में, उस महफिल में बैठे हुए सारे लोगों के रोंगटे खड़े हो गए। और सही मायने में इश्क का इतना गहरा मतलब fauji ने बोल दिया कि इश्क सही मायने में वही होता है जो आपको जिंदगी में एक ऐसी प्रेरणा दे जो आपके लिए एक जिंदगी में कुछ कर गुजरने का आपको अंदर से जोश और हौसला भर दे। आशा करता हूं आपको ये नज्म बहुत सुंदर लगी होगी। अच्छी लगी हो तो कमेंट में अपना भाव लिख करके ज़रूर शेयर कीजिएगा और साथ ही साथ इस faujiyon ki mehfil के संदेश को लाखों करोड़ों लोगों तक पहुंचाने में हमारी मदद कीजिए। आप सब लोगों का जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। एक बार फिर मिलूंगा आप सबकी खिदमत में एक नई नज्म के साथ, एक नए अंदाज में। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।